हर सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं महिलाएं सिर्फ भागी जारी बढ़ा रही एसा नहीं महिलाएं नेत्रुत्व दे रही है आज अनेक खेत्रों में आज हमारे रक्षा खेता में देखिए हमारा एरफोर्स हो हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महलाओं का हम दमखम देख रहे हैं देश के लिए लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती हैं और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा कि हमारी माताओं बेहनों बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का अक्रोश है जन सामाने का अक्रोश है इस आक्रोश को मैं महसूस कर रहा हूं इसको देश को समाज को हमारी रच्ज सरकारों को महिलाओं के विरुद्ध अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलातकार की अब महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षेसी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौन में कहीं पढ़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्ता हो ताकि ऐसा पांप करने वालों को भी दर पैदा हो कि पांप करने की हालत यह होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है